तो स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। आज की वीडियो में बात करेंगे अपन कि आपकी main marksheet में और आपकी सप्लीमेंट्री एग्जाम्स की मार्कशीट में क्या डिफरेंस होता है। काफ़ी ज़्यादा बच्चे मुझसे पूछ भी रहे थे कि अगर हम सप्लीमेंट्री एग्जाम्स दे रहे हैं तो उसकी जो मार्कशीट आएगी वो क्या डिफरेंट आएगी, क्या उसमें कुछ ऐसी चीज़ें मेंशन रहेंगी जिसको देखकर कोई भी समझ जाएगा कि इस बच्चे ने तो सप्लीमेंट्री एग्जाम दिए हुए हैं, यानी कि उसकी सप्लीमेंट्री आई थी, तो इससे हमारा क्या इंप्रेशन पड़ेगा। और आगे अगर हम किसी जॉब वगैरह में मार्कशीट को यूज़ करते हैं या फिर 10th के बाद हमें 11th में एडमिशन चाहिए, 12th के बाद हमें किसी कॉलेज में एडमिशन चाहिए, कुछ अच्छा कोर्स हम करना चाहते हैं, तो क्या वहाँ पर हमें कोई दिक्कत होगी या फिर नहीं होगी।
मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है।
तो ये सारी चीज़ें मैं आपको आज की वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो ज़रूर से करके रखिए, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिए। और अगर आप न्यू सेशन के हैं या फिर आपके कोई फ्रेंड्स हैं या फिर आपके छोटे भाई बहन हैं जो कि न्यू सेशन में आए हैं, उनसे आप ज़रूर से सब्सक्राइब करवाइए, क्योंकि उनका जो सेशन है वो भी स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर देखिए सबसे मेन बात जो कि बच्चों के दिमाग में आती है, क्या अगर हमारी सप्लीमेंट्री आ गई, हमारी मार्कशीट में शो है, तो क्या गवर्नमेंट जॉब्स में हमें कोई दिक्कत होगी या फिर नहीं होगी, सबसे मेन क्वेश्चन। तो इसके बारे में अपन वीडियो के आखिरी में बात करेंगे। अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपकी मार्कशीट में डिफरेंस क्या होता है। तो देखिए एक बात समझिए, आपकी जो मार्कशीट आएगी वो वैसी की वैसी सेम वैसी आती है जैसी main marksheet आती है, कोई भी डिफरेंस वहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगा। मैं आपको दोनों अटैच कर देता हूँ। ये जो अभी आप देख रहे हैं ये आपकी main marksheet आती है ऐसी, और नहीं देखी हो आपने तो आप वेब पर देख भी सकते हैं सर्च करके कि MP board की बोर्ड एग्जामिनेशन की जो मार्कशीट है वो कैसी आती है। देखिए सारी चीज़ें सेम होती हैं, बट यहाँ पर आप देखोगे जहाँ पर आपके मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, यानी कि किस सब्जेक्ट में आपको कितने नंबर आए हैं वो मेंशन होते हैं। वहाँ पर आपने देखा होगा कि एक और वहाँ पर एक चीज़ मेंशन रहती है रिमार्क्स करके, जो कि main marksheet में वहाँ पर कुछ भी उसमें भरा नहीं होता है। बट देखिए अगर आपकी सप्लीमेंट्री आती है, ये जो अभी आपके सामने मैं आपको शो कर देता हूँ, ये जो मैंने आपको अटैच की है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ भी नहीं भरा हुआ है रिमार्क्स में। वहीं पर अगर आप देखेंगे जो आपकी सप्लीमेंट्री एग्जाम्स की मार्कशीट आएगी, वहाँ पर आप देखना जिस भी सब्जेक्ट का आपने सप्लीमेंट्री एग्जाम दिया हुआ है उसके आगे आप देखोगे तो एक स्टार मेंशन यानी कि एक स्टार बना होगा। तो उससे क्या समझ में आता है कि इस बच्चे ने इस सब्जेक्ट का सप्लीमेंट्री एग्जाम दिया है। बाकी आपकी मार्कशीट में कोई भी फ़र्क नहीं होता है। तो यहाँ पर ये जो रिमार्क्स होते हैं यहाँ पर कुछ साइन यूज़ किए जाते हैं। अगर आप वहाँ पर आपका स्टार का साइन मेंशन है तो यहाँ पर इसका यही मीनिंग है कि आपकी उस सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्री आई हुई है। बाकी main marksheet में ऐसा कोई भी साइन यूज़ नहीं होते हैं। वहीं पर अगर आप 10th में हैं और MP board से पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको पता है बेस्ट ऑफ 5 नाम की एक योजना होती है, जिसमें कि जिस सब्जेक्ट में आपके सबसे कम नंबर आते हैं उस सब्जेक्ट को वहाँ से हटा दिया जाता है और आपका जो परसेंटेज है वो 5 सब्जेक्ट से ही वहाँ पर कैलकुलेट किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए अगर रिमार्क्स में आपका हैज मेंशन आ रहा है तो इसका यही मीनिंग है कि वही सब्जेक्ट आपका हटाया गया है और बाकी जो 5 सब्जेक्ट हैं आपके उनसे परसेंटेज यहाँ पर फाइंड किया गया है। अब देखिए यहाँ पर अपन बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, जो कि आप काफ़ी टाइम से वीडियो में वेट कर रहे हो कि इससे हमें आगे कोई दिक्कत होगी या फिर नहीं होगी। अगर हम कोई कॉम्पिटिशन एग्जाम देते हैं या फिर हम किसी जॉब का एग्जाम देते हैं, गवर्नमेंट की किसी जॉब का एग्जाम देते हैं, तो वहाँ पर हमें वो दिक्कत होनी है या फिर नहीं होनी है। तो मैं आपको यहाँ पर साफ बता देता हूँ कि यहाँ पर ऐसी कोई भी दिक्कत आपको नहीं होनी है। आप जो भी एग्ज़ाम दोगे वो एग्ज़ाम मैटर करता है कि उस एग्ज़ाम में आपके कितने मार्क्स आए हैं।
आपकी इन मार्कशीट को कोई भी नहीं देखेगा। अब मानिए आपने कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया है, उसमें आपकी रैंक काफ़ी अच्छी आ गई है, तो क्या वो इस आपकी 10th या फिर 12th की मार्कशीट को देखेंगे? यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आपने जो एग्ज़ाम दिया है, जिस भी जॉब का आपने एग्ज़ाम दिया है, सिर्फ वही एग्ज़ाम मैटर करता है कि आप उसमें पास हुए हो, आपने उसका जो कट ऑफ है आप उसके ऊपर आए हो या फिर नहीं आए हो। तो यहाँ पर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी आपको नहीं रोक सकता है। कोई सा भी फॉर्म आप भर सकते हैं, कोई सा भी कोर्स आप कर सकते हैं। अगर आपकी सप्लीमेंट्री आ भी गई है तो उससे कोई दिक्कत आपको आगे नहीं होनी है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप मुझसे इंस्टा पर पूछ सकते हैं या फिर आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। और सब्सक्राइब करके ज़रूर से रखिएगा, ऐसी ही सारी अपडेट्स मैं आपको यहाँ पर देता रहूँगा। और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने जो एग्जाम है सप्लीमेंट्री के उन्हें अच्छे से दीजिए। आपकी मार्कशीट आने में 1 से 1.5 महीने का टाइम कंज्यूम होगा, उसके बाद आपको जो कोर्स करना है वो कोर्स आराम से कर पाओगे।